नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi Note 9 Pro पर इंटरनेट के जो प्रॉब्लम है उसको फिक्स कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो प्रॉब्लम है, ठीक है, ये दोस्तों लॉक करने के बाद आते हैं। तो दोस्तों आप जब फ़ोन को लॉक कर देते हैं उसके बाद दोस्तों इंटरनेट कनेक्टिविटी बनी हो जाते हैं, इंटरनेट जो है वो नहीं चलते आपके लॉक स्क्रीन पर, ठीक है। तो आज की इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन देने वाला हूँ। तो सिंपली आप वीडियो को फॉलो कर लीजिएगा। वीडियो फॉलो करने के बाद दोस्तों आपका इशू आप बिल्कुल आसानी से फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। तो आप दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद इस वीडियो को लाइक ज़रूर करोगे, ज़रूर करोगे यहाँ पर वीडियो को लाइक, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मैं आपको ऐसा जो तरीका बताने वाला हूँ उसके मदद से आप लॉक स्क्रीन पर अपना इंटरनेट को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। कई लोगों को ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है, जब आप अपने फ़ोन को लॉक कर देते हैं, लॉक करने के बाद इंटरनेट बंद ही हो जाते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं ऐसा क्यों हो रहा है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको करना क्या है, आपको सेटिंग पर जाना है। सेटिंग पर जाके दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या होगा, आपको स्क्रॉल डाउन कर लेना है, ठीक है। स्क्रॉल डाउन करके आपको सर्च करना है battery and performance. Battery and performance पर जाके दोस्तों यहाँ पर आपको सेटिंग पर क्लिक करना है। आपको लग रहा होगा कि ये तो बैटरी का सेटिंग है, लेकिन ऐसा नहीं है। आपको यहाँ ऊपर गियर आइकॉन पे क्लिक करना है, ठीक है। आपको सेटिंग का साइन दिखाई दे रहा होगा तो उसमें क्लिक करना है और turn off mobile data when device is locked, ठीक है। आप देख सकते हैं turn off mobile data when device is locked, इसको जाके आपको यहाँ पर नेवर कर देना है, ठीक है। अगर आप इसको फाइव मिनट पर सेट करते हैं लॉक हो जाएगा आपकी स्क्रीन, पाँच मिनट के बाद इंटरनेट बंद। तो आपको नेवर पे सेट करना है। उसके बाद दोस्तों आप ट्राई करके देखिए, आपका प्रॉब्लम नहीं होगा, Problem Solved हो चुका होगा, ठीक है। तो बस यही सेटिंग है, इसके मदद से आप फिक्स कर सकते हैं अपने प्रॉब्लम को। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.